अपना टेलीग्राम ग्रुप आप जरूर ज्वाइन करें, Study Exam Academy, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो साथियों पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, निम्नलिखित में से जो गंभीरी एवं बाणगंगा नदियों के संगम पर स्थित है वह है? रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, रामसागर अभयारण्य, वन विहार या केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। गंभीरी और बाणगंगा नदियों के संगम पर कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? तो अपना केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान है भरतपुर में। डी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला देखते हैं सेकंड प्रश्न, राजस्थानी लोक जीवन में ढूंढ है। ढूंढ क्या है दोस्तों? ढूंढ होता है बच्चे के जन्म की पहली होली पर प्रसूता के पीहर पक्ष की ओर से किया जाने वाला जो संस्कार होता है। बच्चे का जब जन्म होता है तो उसकी जब पहली जब होली आती है तो उसके उपलक्ष्य में ये किया जाता है, एक संस्कार होता है। सी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला देखते हैं, पन्ना धाय ने रक्षा की अजीत सिंह की, पृथ्वी सिंह, उदय सिंह या जोध सिंह की? तो पन्ना धाय ने राजकुमार उदय सिंह की रक्षा की थी। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये उदय सिंह महाराणा प्रताप के पिता थे। नेक्स्ट है कि कपड़े पर मोम की परत चढ़ाकर चित्र बनाने को क्या कहते हैं? मोलेला, फड़, पाने या बातिक। कपड़े पर मोम की परत चढ़ाकर जो चित्र बनाए जाते हैं उन्हें क्या बोलते हैं दोस्तों? बिल्कुल बातिक बोलते हैं। डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, सुमेलित करना है। एक तरफ दे रखे हैं राजस्थान के भौतिक विभाग, दूसरी तरफ आपको जलवायु दे रखी है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तरी पश्चिमी मरुस्थलीय क्षेत्र पहला दे रखा है, उत्तरी पश्चिमी मरुस्थलीय क्षेत्र। तो यहाँ की जो जलवायु है वो कैसी है? बिल्कुल शुष्क और अधिकतम विषम है। दूसरा दे रखा है पूर्वी मैदानी क्षेत्र, तो पूर्वी मैदानी क्षेत्र की है आपकी उपार्द्र। मध्यवर्ती अरावली प्रदेश जो क्षेत्र है इसकी जो जलवायु है वो है पूर्वी मैदानी क्षेत्र की कैसी है? पूर्वी मैदानी क्षेत्र की है दोस्तों आर्द्र। कैसी है? आर्द्र है, ध्यान रखना, इसकी आर्द्र है। और मध्यवर्ती अरावली प्रदेश जो क्षेत्र है इसकी जलवायु उपार्द्र है। और दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग की है अति आर्द्र। तो इस प्रकार से आपका नीचे कूट सुमेलित हो जाएगा। सी आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला देख सकते हैं, कौन सा युग्म सही सुमेलित है? जिला और आकार दे रखा है। यहाँ पर देखो आकृति दे रखी है कि जिले की आकृति कैसी है। यह प्रश्न कई बार एग्जाम में आ चुका है।
सही सुमेलित करना है। जोधपुर की आकृति दे रखी है, सीकर की देखो आकृति अर्धचंद्राकार है, बिल्कुल राइट है, और करौली की आकृति बतखाकार है। तो दूसरा और चौथा ऑप्शन आपका सही सुमेलित है। नीचे आपको कूट दे रखा है तो कूट आपका राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है कि जसनाथी संप्रदाय की उत्पत्ति राजस्थान के किस रियासत राज्य में हुई? भरतपुर, टोंक, जोधपुर या बीकानेर। तो आपकी जसनाथी संप्रदाय की हुई है बीकानेर में, डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? गंगानगर और हनुमानगढ़ में भूरी बलुई मिट्टी, उदयपुर और चित्तौड़गढ़ में लाल काली मिट्टी, कोटा और झालावाड़ में काली मिट्टी, अलवर और जयपुर में कछारी मिट्टी। कौन सा युग्म से सुमेलित नहीं है? तो एक नंबर नहीं है। गंगानगर और हनुमानगढ़ में बलुई मिट्टी, बिल्कुल एक नंबर आपका सुमेलित नहीं है। बाकी तीनों ऑप्शन आपके सुमेलित दे रखे हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, गर्मियों में माउंट आबू का तापमान राजस्थान के अन्य स्थानों की तुलना में कम रहता है। आपको पता है अंग्रेजों का जो मुख्यालय होता था गर्मियों में वो माउंट आबू होता था, क्योंकि यहाँ का तापमान बहुत ही कम रहता है। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन एक ही है, माउंट आबू उच्च स्तर ऊंचाई पर स्थित होने के कारण। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। जैसलमेर जिले का क्षेत्रफल राज्य के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? आप सभी को पता है राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है अपना जैसलमेर। इसका क्षेत्रफल राज्य के कुल क्षेत्रफल का है 11.22%। बी हमारा राइट आंसर होगा। अगला है कि राजस्थान का सबसे शुष्क स्थान फलोदी किस जिले में है? राजस्थान का सबसे शुष्क स्थान आपको पूछे तो हो जाएगा फलोदी जोधपुर। फलोदी कहाँ पर है? जोधपुर में है। ए हमारा राइट होगा। अगला है कि चौरी कर की प्रकृति थी पुत्री के विवाह पर, आयात कर, निर्यात कर या कृषि उत्पादन पर। चौरी कब दिया जाता था? चौरी कर है ये पुत्री के विवाह पर, पुत्री के विवाह पर। ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, शास्त्र संगीत पर प्रसिद्ध रचना राधा गोविंद संगीतकार के रचयिता थे। राधा गोविंद संगीतकार के रचयिता कौन थे? बिल्कुल देवऋषि भट्ट। कौन थे? देवऋषि भट्ट। ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्लास को एक बार लाइक जरूर करें। चाकसू का शीतला माता का मंदिर किसने बनवाया? सवाई जयसिंह, मान सिंह प्रथम, माधो सिंह या प्रताप सिंह? चाकसू का शीतला माता का मंदिर बनवाया था माधो सिंह ने। सी हमारा राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है कि कौन सा विवाह गरासिया जाति में प्रचलित नहीं है? गरासिया जो जनजाति है, ताड़ना, लीला मोरिया, पहरावना या इनमें से कोई नहीं।
तो हो जाएगा आपका लीला मौर्य, बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। राजस्थान में बड़ा बाग की छतरियां कहाँ स्थित है? बीकानेर, बाड़ोली, जैसलमेर या अलवर? तो बड़ा बाग की छतरियां कहाँ पर है? जैसलमेर में है। नेक्स्ट है कि मरु महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? बीकानेर, बाड़मेर, जैसलमेर या जोधपुर? तो मरु महोत्सव आपका जैसलमेर, सी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट है कि राजस्व मंडल के अध्यक्ष की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राजस्व मंडल का जो अध्यक्ष होता है इसकी नियुक्ति कौन करता है? राजस्व परिषद, राज्य सरकार, राष्ट्रपति या उच्च न्यायालय? तो राज्य सरकार के द्वारा की जाती है, बी हमारा राइट आंसर है। सबसे कम विधानसभा सीटों वाला जिला कौन सा है? सबसे कम विधानसभा की सीटें प्रतापगढ़ और जैसलमेर में है दोस्तों, बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान में कुल विधानसभा की 200 सीट है। राजस्थान में कौन सा जिला उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा से लगा हुआ है? धौलपुर, भरतपुर और धौलपुर, भरतपुर, अलवर और दौसा। उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा से राजस्थान के दो जिलों की सीमा छूती है उत्तर प्रदेश को, भरतपुर और धौलपुर की। तो भी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रीय स्तर पर किस राजस्थानी पोशाक को मान्यता मिली है? जोधपुरी कोट, अचकन, मेवाड़ी पगड़ी या अंगरखी? राष्ट्रीय स्तर पर जो पहचान मिली है, मान्यता जो मिली है, वो मिली है जोधपुरी कोट को। यह प्रश्न भी आ चुका है एग्जाम में कई बार। नेक्स्ट है कि गिरबान ऊंट की सजावट में किस भाग में प्रयुक्त है? गिरबान नाक में, पीठ पर, पैर में या गले में? तो ये गिरबान है आपका नाक में। और एक आभूषण पूछा जाता है गोरबंद, तो गोरबंद आभूषण है वो ऊंट के गले का आभूषण है। अगला प्रश्न देखते हैं, लीलड़ी, मीठड़ी, बांडी, सूखड़ी किसकी सहायक नदियां हैं? गग्गर, लूणी, बेड़च या बनास? लीलड़ी, मीठड़ी, बांडी, सूखड़ी ये सारी आपकी लूणी की है। अगला प्रश्न है कि राजस्थान का कौन सा शहर पूर्वी सिंह द्वार कहलाने का गौरव रखता है? अलवर, डीग, भरतपुर या धौलपुर? पूर्वी सिंह द्वार किसे कहा जाता है? भरतपुर को कहा जाता है।
अलवर महोत्सव का आयोजन किस माह में होता है? दिसंबर, जून, फरवरी या अप्रैल? अलवर महोत्सव का आयोजन होता है दोस्तों फरवरी महीने में। किस महीने में होता है? फरवरी में। नेक्स्ट अगला देखते हैं, महाराणा प्रताप का राज्य अभिषेक हुआ था चित्तौड़गढ़, उदयपुर, कुंभलगढ़ या गोगुंदा? सूरवीर महाराणा प्रताप का राज्य अभिषेक हुआ था दोस्तों गोगुंदा में सबसे पहले। कहां पर हुआ था? गोगुंदा में। दो बार हुआ था महाराणा प्रताप का, दूसरी बार हुआ था कुंभलगढ़ में विधिवत रूप से। अगला है कि दौसा कब नए जिले के रूप में अस्तित्व में आया? ये यहाँ पर दौसा जिला है, ध्यान रखना। तो दौसा जिला अस्तित्व में कब आया? 1991 में आया था। डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि उदयपुर रियासत का राजस्थान संघ में विलय हुआ। उदयपुर रियासत का राजस्थान संघ में विलय कब हुआ था? 18 अप्रैल 1948 को। ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि वनों को काट देने से होने वाले नुकसानों में निम्न में से प्रमुख है। उद्योगों की कमी, चर्म रोगों में वृद्धि, जलवायु लकड़ी की मात्रा में कमी या भूमि अपरदन। तो वनों को काट देने से होने वाले नुकसानों में प्रमुख है आपका भूमि अपरदन। क्या है? मिट्टी का अपरदन। डी हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि राजस्थान में बेंटोनाइट का एकमात्र उत्पादन जिला कौन सा है? बाड़मेर, बीकानेर, जैसलमेर या नागौर? तो आपका जिला है बाड़मेर, है बाड़मेर। अगला देखते हैं, भारत का पहला अकाल राहत निर्माण कार्य किस झील में किया गया? नक्की, जयसमंद, राजसमंद या गेब सागर? गेब सागर डूंगरपुर में है। अकाल राहत निर्माण कार्य किस झील में किया गया? राजसमंद झील में किया गया। सी हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, अन्नास नदी किस ओर पानी ले जाती है? अरब सागर, कच्छ की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी या कैम्बे की खाड़ी? तो अनास नदी किस ओर पानी ले जाती है? तो ये अरब सागर की ओर ले जाती है। ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कथन दे रखा है राजस्थान के, ये देखते हैं कथन क्या है। राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय जिलों में आजकल भरपूर खाद्यान्न फसलें उत्पादन होती है या उत्पन्न होती है। कारण दे रखा है आपका बी, इंदिरा गांधी नहर से जैसलमेर और बाड़मेर जिलों में सिंचाई सुविधाएं प्रदान कर दी है। सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो देखो कथन सही है और कारण भी यहाँ पर सही है। कथन और कारण दोनों क्या है? सही है। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऐसे प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं कथन और कारण वाले। कौन सा सुमेलित नहीं है? खनिज खनन क्षेत्र, खनिज खनन क्षेत्र आपको दे रखे हैं और कौन सा यहाँ पर सुमेलित नहीं है?
पहला यहाँ पर है जिप्सम। क्या है ये? जिप्सम है, ध्यान रखना। तो जिप्सम आपका कहाँ पर है? जामसर में। तो जिप्सम आपका जामसर। मैग्नीज, मैग्नीज कहाँ पर है? लिलवानी। तांबड़ा राजमहल में है और फेल्सपार डेगाना, जो कि यहाँ पर गलत है, डेगाना में टंगस्टन है। तो डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान के किस उद्योग में सोडियम सल्फाइड का उपयोग कच्चे माल के रूप में किया जाता है? जूट उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग या चमड़ा उद्योग? तो सोडियम सल्फाइड का उपयोग किया जाता है आपका चमड़ा उद्योग में। डी हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, लोह धातु का निष्कर्षण करने वाली भट्टियां निम्न में से कहां से प्राप्त हुई है? जोधपुरा, नोह, सुनारी या नगरी? तो ये आपकी प्राप्त हुई है जोधपुरा और कहां से हुई है? सुनारी से। तो आपका राइट आंसर ए हो जाएगा, जोधपुरा और सुनारी। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राठौड़ शासक ने दिसंबर 1875 के कलकत्ता दरबार व 1877 के दिल्ली दरबार में भाग लिया तथा 1879 ईस्वी में उसने अंग्रेजों से नमक समझौता किया? किस शासक ने किया? जसवंत सिंह द्वितीय, उदय सिंह, सरदार सिंह या मान सिंह? तो ये आपका जसवंत सिंह द्वितीय ने किया था। ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, घायल अवस्था में राणा सांगा को कहाँ ले जाया गया? इडर, वागड़, बसवा या चंदेरी? खानवा के युद्ध में जब राणा सांगा घायल हो गए थे, उनको कहाँ ले जाया गया घायल स्थिति में? बिल्कुल बसवा। बसवा कहाँ पर है दोस्तों? दौसा जिले में है, यहाँ ले जाया गया राणा सांगा को। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, 1761 में पानीपत के युद्ध के दौरान जयपुर का वह कौन सा कछवा वंशी शासक था जिसने मराठों की सहायता नहीं की? माधो सिंह प्रथम, सवाई जय सिंह तृतीय, ईश्वरी सिंह या इनमें से कोई नहीं? तो राइट आंसर ए हो जाएगा, माधो सिंह प्रथम ने नहीं की थी। अगला है कि जालरो है। जालरो क्या है? बड़ा कुआं जिसमें चारों ओर सीढ़ियां बनी हुई होती है। एक बड़ा कुआं है जिसमें चारों तरफ सीढ़ियां बनी हुई है। सी आपका राइट हो जाएगा। निम्न में से कौन सा युग्म असंगत दे रखा है दोस्तों? मुगल व दक्षिणी शैली से प्रभावित आपकी बीकानेर शैली है। अलवर शैली से प्रभावित उनियारा शैली, जो कि यहाँ पर गलत दे रखा है। इसके अलावा ईरानी, मुगल और राजस्थानी विशेषतः जयपुर शैली से प्रभावित है अलवर शैली, और कांगड़ा शैली व ब्रज साहित्य से प्रभावित है आपकी किशनगढ़ शैली। तो बी आपका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, जो नगर समूचे लकड़ी के खिलौने बनाने के लिए प्रसिद्ध है। लकड़ी के खिलौने बनाने के लिए प्रसिद्ध है आपका उदयपुर, जयपुर और जोधपुर। डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, निम्न नृत्यों एवं संबंधित जाति का कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? नृत्य और जाति दे रखी है, कौन सा सुमेलित नहीं है बताओ। देखें, इडोनी, इडोनी कालबेलियों का है जाति का। लूर, लूर यहाँ पर कथौड़ी का जो गलत दे रखा है। जवारा ग्रासियों का है और मग यहाँ पर भील का है। मग नहीं, मग की जगह आप घूमरा कर लो, क्या कर लो, घूमरा। तो बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान की निम्न में से कौन सी बोली राज्य के बाहर बोली जाती है? ढूंढाड़ी, मेवाड़ी, मालवी या हाइटी। कौन सी राजस्थानी बोली है जो राज्य के बाहर बोली जाती है? तो ये आपकी हाड़ौती है। कौन सी है दोस्तों? हाड़ौती। अगला देखते हैं, राजस्थान में पहला वस्त्र उद्योग स्थापित किया गया। पहला वस्त्र उद्योग स्थापित किया गया 1889। बिल्कुल ए आपका राइट आंसर हो जाएगा, 89। तो ये आपके राजस्थान जीके के प्रश्न थे। आपके कितने प्रश्न राइट हुए हैं कमेंट करके आप जरूर बताएं। आगे और भी हम प्रश्न देखते हैं। राजस्थान पुलिस वाले विद्यार्थी सभी लाइव जुड़ जाएं। पहला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस वर्ष से मनाया जा रहा है? 8 मार्च को अभी मनाया गया, आपको पता होगा। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब से मनाया जा रहा है? आंसर बताओ जाके कमेंट बॉक्स में। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस बिल्कुल 1909 से। राजस्थान सरकार द्वारा सती प्रथा को रोकने और स्त्रियों की सुरक्षा हेतु अधिनियम कब लागू किया गया? 1992, 1990, 1989, 1987। तो 1987 में किया गया। डी आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, ये महिला बाल अपराध के प्रश्न है राजस्थान पुलिस के लिए स्पेशल। किशोर न्याय अधिनियम के अंतर्गत प्रत्येक जिले में संचालित फोस्टर केयर और संरक्षणकर्ता के कार्य कौन से हैं? बालकों की सुरक्षा प्रदान करना, बालकों में पोषण की व्यवस्था करना, बालकों की शिक्षा की व्यवस्था करना और डी है उपयुक्त सभी। तो डी आपका राइट हो जाएगा, उपयुक्त सभी। भारतीय दंड संहिता 1860 भारत में किसके द्वारा लागू की गई? आईपीसी, इंडियन पेनल कोड, भारतीय दंड संहिता। Charles William, Lord Bentinck, Lord Canning या इनमें से कोई नहीं। तो लॉर्ड कैनिंग के द्वारा की गई, सी आपका राइट हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखते हैं, अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम 1956 के अंतर्गत किसे प्रतिबंधित किया गया? वेश्यावृत्ति, मादक पदार्थ, वेश्यागृह का संचालन। डी है ए और बी दोनों। तो डी आपका राइट हो जाएगा, ए और बी दोनों को, वेश्यावृत्ति को भी और मादक पदार्थ दोनों को यहाँ पर प्रतिबंधित किया गया। नेक्स्ट है, 7 दिन की बच्ची स्त्री है, यह कथन है पूर्ण सत्य, निश्चित नहीं है, आंशिक सत्य है या सत्य नहीं है। बहुत ही शानदार प्रश्न है। 7 दिन की बच्ची स्त्री है, बिल्कुल ये पूर्ण सत्य है, स्त्री ही है, ये आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला देखते हैं, दहेज निषेध अधिनियम 1961 की किस धारा में दहेज शब्द को परिभाषित किया गया? धारा 9, 4, 3 या 2। तो डी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, धारा 2 में। नेक्स्ट है कि आजीवन कारावास का अर्थ है के लिए कारावास 14 वर्ष, 20 वर्ष, संपूर्ण अवशेष जीवन या 24 वर्ष। आजीवन कारावास होता है किसी को तो उसमें कितनी उसे सजा मिलेगी? बिल्कुल संपूर्ण अवशेष जितना भी उससे पीछे जीवन बचा हुआ है, संपूर्ण जीवन को आपको उसको जेल में काटना पड़ेगा। अगला है कि पोक्सो एक्ट के अनुसार यदि अपराध किसी बच्चे ने किया है तो उस पर मामला कौन से न्यायालय में चलाया जाएगा? विशेष आयोजन न्यायालय, सामान्य न्यायालय, किशोर न्यायालय या पोक्सो कोर्ट। अपराध यदि बालक ने किया है तो कहाँ पर चलाया जाएगा? किशोर न्यायालय में। सी आपका राइट हो जाएगा। अगला देखते हैं, दो व्यक्तियों के बीच अपनी मर्जी से दहेज के लेन देन के लिए किए गए करार की वैधानिक स्थिति निम्न में से क्या होगी? दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961 की धारा 5 के आलोक में शून्य होगी। ये अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगस्थनीज भारत में किसके दरबार में आए? हेमू, हर्षवर्धन, चंद्रगुप्त मौर्य या अशोक? मेगस्थनीज भारत आया था, किसके दरबार में आया था? बिल्कुल चंद्रगुप्त मौर्य के। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। जो भी साथी सी बता रहे हैं सभी का राइट है। अगला है दोस्तों कि चंबल नदी का उद्गम स्थल कहाँ से है? चंबल नदी का, राजस्थान की सबसे लंबी नदी, जानापाव की पहाड़ियां मध्य प्रदेश से है। डी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि वित्त आयोग का गठन कितनी अवधि के लिए होता है? 2 वर्ष, 5 वर्ष, राष्ट्रपति की इच्छा अनुसार या प्रति वर्ष। तो दोस्तों वित्त आयोग का गठन होता है आपका 5 वर्ष की अवधि के लिए। बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि तेलों के हाइड्रोजन में प्रयुक्त उत्प्रेरक है।
बिल्कुल भी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला देखते हैं, कौन सा ऐसा जीन है जिससे युक्त बीज की प्रजनन शक्ति समाप्त हो जाती है तथा उसे दोबारा फसल नहीं ली जा सकती? तो ऐसा आपका जीन है टर्मिनेटर जीन। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बौद्ध धर्म में का संबंध बुद्ध के जीवन की किस घटना के साथ है? जन्म। तो बुद्ध का यहाँ पर पूछा गया है बुद्ध धर्म में बुद्ध का संबंध बुद्ध के जीवन की किस घटना से है? तो जन्म से है। किसे है? जन्म से। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि ताजमहल बदरंग क्यों हो रहा है? ताजमहल का धीरे धीरे जो इसकी चमक है, जो इसका व्हाइट कलर है वो कम होता जा रहा है। इसका रीजन है अम्लीय वर्षा के कारण। डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वर्तमान में राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो वर्तमान में कितनी हो सकती है? 250। कौन सी अक्षांश रेखा भारत के मध्य से गुजरती है? तो भारत के मध्य से कर्क रेखा गुजरती है। अगला प्रश्न है कि हाइग्रोमीटर नापने का यंत्र कौन सा है? तो हाइग्रोमीटर से मापते हैं वायु की आर्द्रता। सी आपका राइट हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट है कि वर्ष 1953 में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग का अध्यक्ष कौन था? तो इसके अध्यक्ष थे आपके फैजल अली। जो भी साथी फैजल अली बता रहे हैं सभी का राइट है। अगला है कि दोस्तों वर्मी कंपोस्टिंग किससे की जाती है? पशु, बैक्टीरिया, कृमि या फंगस? बिल्कुल कृमि से की जाती है। सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि स्वेज नहर निम्न में से किन्हें जोड़ती है? स्वेज नहर जोड़ती है लाल सागर और भूमध्य सागर को। यह प्रश्न कई बार एग्जाम में आ चुका है। पुलिस शहीद दिवस कब मनाया जाता है? पुलिस शहीद दिवस 21 अक्टूबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, भिलाई लौह इस्पात संयंत्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई? संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्रिटेन, जर्मनी या रूस? तो रूस के सहयोग से की गई। नेक्स्ट है कि गोबी मरुस्थल किस देश में है? भारत, पश्चिमी अफ्रीका, मंगोलिया या ऑस्ट्रेलिया? तो गोबी मरुस्थल है आपका मंगोलिया में। सी आपका राइट हो जाएगा। विश्व आर्थिक रिपोर्ट को कौन प्रकाशित करता है? विश्व आर्थिक रिपोर्ट को IMF, ये आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि वायुमंडल में ओजोन परत वर्षा करती है, प्रदूषण करती है, ऑक्सीजन उत्पन्न करती है या पराबैंगनी विकिरण से हमारी रक्षा करती है। ओजोन परत क्या करती है दोस्तों? पराबैंगनी विकिरणों से हमारी रक्षा करती है। हमारा यहाँ पर डी राइट आंसर होगा। सफेद रक्त कण यानी WBC का मुख्य कार्य क्या है? WBC का मुख्य कार्य है रोग प्रतिरोधक क्षमता धारण करना। डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, कई बार एग्जाम में आ चुका है। नेक्स्ट है कि कबीरदास के गुरु कौन थे? वल्लभाचार्य, रामानंद, रामदेव या रामानुज। कबीर के गुरु कौन थे? रामानंद। बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि स्वामी विवेकानंद का मूल नाम क्या था? कृष्ण दत्त, नरेंद्र नाथ दत्त, बटुकेश्वर दत्त या सुरेंद्र दत्त। स्वामी विवेकानंद का दोस्तों मूल नाम था आपका नरेंद्र नाथ दत्त। बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थानों का आवंटन आधारित है। लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए कब से है? 1971 की जनगणना पर आधारित है। डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा दर्रा पश्चिमी घाट पर्वतमाला में स्थित नहीं है? पीपली घाट, भोर घाट, थाल घाट या पाल घाट। तो ये आपका पीपली घाट नहीं है, ये हमारा राइट आंसर होगा। अगला देखते हैं, ठगों के दमन से निम्नलिखित में से कौन सा संबंध था? तो कर्नल सलीमैन। पक्षी जो उड़ नहीं सकता, मुर्गी, शुतुरमुर्ग, कौवा या चील। कौन सा पक्षी नहीं उड़ सकता? शुतुरमुर्ग। अगला है कि बासमती किस्म है गेहूं की, चावल की, बांस की या नाशपाती की। तो दोस्तों बासमती आपकी चावल की किस्म है। किसकी है? चावल की। संपत्ति का अधिकार कानूनी अधिकार है, संवैधानिक अधिकार है या मौलिक अधिकार है? तो दोस्तों संपत्ति का अधिकार आपका कानूनी अधिकार है। अगला है कि पर्यावरण एवं वन मंत्रालय द्वारा किसी भी उत्पाद को जो पर्यावरण को हानि नहीं पहुंचाता प्रदान किया जाता है, एगमार्क, हॉलमार्क, इकोमार्क या रेगमार्क। तो उसे इकोमार्क, सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इकोमार्क प्रदान किया जाता है। लोकसभा का नेता होता है राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा का अध्यक्ष। लोकसभा का नेता होता है प्रधानमंत्री। वर्तमान में कौन है भारत के प्रधानमंत्री? श्री नरेंद्र मोदी। भारत के राष्ट्रपति को पद से कौन हटा सकता है? राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री, लोकसभा, मुख्य न्यायाधीश या संसद।
तो लोकसभा हटा सकती है। इनमें से कौन सी गाय की नस्ल नहीं है? राठी, थार पारकर, कांकरेज या मुर्रा। तो मुर्रा आपकी भैंस की नस्ल है, गाय की नहीं है। डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि एक्यूपंचर है, एक फसल का नाम है, चीन में प्रचलित एक चिकित्सा पद्धति है, एक पूर्व ऐतिहासिक पशु है, टायर एवं ट्यूबों को ठीक करने की विधि है। एक्यूपंचर क्या है दोस्तों? चीन में प्रचलित एक चिकित्सा पद्धति है। बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि नॉक आउट शब्दावली का संबंध है शतरंज, हॉकी, मुक्केबाजी या फुटबॉल। नॉक आउट शब्दावली का संबंध है आपका मुक्केबाजी से। किसे है? मुक्केबाजी से। निम्न में से कौन सा प्रत्यक्ष कर है? उत्पाद कर, सीमा शुल्क, बिक्री कर या आयकर। प्रत्यक्ष कर कौन सा है? आयकर है। डी हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शामिल नहीं है समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक या विकेंद्रीकृत। तो भारत की संविधान की प्रस्तावना में आपका विकेंद्रीकृत नहीं है, बाकी समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक ये तीनों शामिल है। तो आज की क्लास में इतना ही। कितने प्रश्न आपके राइट में हैं आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। क्लास को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद।